संख्याओं का वर्गी करण संख्याओं को निम्न प्रकार से वर्गी क्रेट किया जा सकता है अब भाज्य, भाज्य, सम और विशम आईए उन्हें एक एक करके देखते हैं संख्या साथ पर विचार करते हैं चलिए इसके गुणन खंडों की सूची बनाते हैं आईए कुछ और संख्याओं एवं उनके गुणन खंडों को देखते हैं इन संख्याओं की बीच क्या समानता है इन सभी संख्याओं के केवल दो गुणन खंड हैं एक और वो संख्या खुद वह संख्याएं जिनके केवल दो गुणन खंड होते हैं यानि एक और वो संख्या खुद अभाज्य संख्याएं कहलाती हैं। एक एक अद्वितिय संख्या है जिसका केवल एक ही गुरंध खंड होता है। एक या वो संख्या खुद। इरातोस थीन सिनामा के एक यूनानी गणितग्य ने एक से एक सो के बीच की अभाज्य संख्याओं का पता लगानी के लिए एक सरल विधी तैयार की थी। चलिए इस विधी को देखते हैं। हम दस कॉलम की एक तालिका बनाते हैं। प्रथम कॉलम में हम एक से लेकर दस तक की संख्याओं की सूची रखते हैं। दूसरी तालिका में हम 11 से लेकर 20 तक की संख्याओं की सूची रखते हैं। आगे भी इसी प्रकार संख्याएं रखते हैं। इस प्रकार अंतिन कॉलम में हम 91 से लेकर 100 तक की संख्याओं को रखते हैं। हम उन संख्याओं को काड़ देते हैं जो अभाजे नहीं है एवं उन संख्याओं पर घेरा बनाते हैं जो अभाजे हैं एक अभाजे नहीं है क्योंकि इसका केवल एक गुणनखंड है हम इसे काड़ देते हैं 2. एक अभाचे संक्या है, क्योंकि इसके ठीक दो गुणनखन हैं, हम इस पर एक घेरा बनाते हैं, हम दो के सभी गुणचूं को काड़ देते हैं, तीन अभाज्य है, हम इसके चारों तरफ एक घेरा बनाते हैं, हम तीन के सभी गुणजुं को काड़ देते हैं, हम यह प्रक्रिया तब तक जारी रखते हैं, जब तक कि एक से लेकर सौ तक की सभी संख्याओं पर घेरा ना लग जाए, या फिर उन्हें काट ना दिया जाए कहा जाता है, घेरा लगी हुई संख्याएं अभाज्य संख्याएं हैं, एक से सौ के बीच पचीस अभाज्य संख्याएं हैं, दो सबसे छोटी अभाज्य संख्याएं हैं, दो को छोड़ कर सभी अभाज्य संख्याएं विशम हैं, अभाज्य संख्याओं के युग्म दो अ बाज्य संख्याएं हैं, जिनका अंतर दो होता है। ना तो अभाज्य है और ना ही भाज्ये। इसका केवल एक गुणनखंड होता है। एक यानि वो संख्या खुद। आईए इराटोस्थीन्स की चलनी पर पुना विचार करते हैं। जो दो, चार, छे, आठ और शुन्य पर समाप्द होती हैं, समसंख्या कहलाती हैं। सभी समसंख्याएं दो से पूर्टेया विभाज्य होती हैं। सभी समसंख्याएं दो की गुणाज होती हैं। संख्याएं जो एक, तीन, पाँच, साथ, नौ पर समाप्द होती हैं। समसंख्याएं कहलाती हैं। विशम संख्याएं दो से विभाज्य नहीं होती हैं। दो को छोड़कर सभी अभाज्य संख्याएं विशम होती हैं।